नमस्कार दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे काॉज़ आफ रापिट ग्रॉफ ऑफ टर्सरी सेक्टर का मतलब क्या कारण है तेजी से विलास होने का डिवलोप्मेंट होने का बहुत तेजी से हमारे इंडियन एकॉनोमिक्स में उसी पर हम कुछ नम्बर पर फाक्टर को जामिक करेंगे और यह कोर्स कोड एंडियन इकॉन परिश्ट में पुस्ट हुआ है तो इसमें एक तो इसमें पहला है कि काउज़ और रापिट ग्रॉफ और सरी सेक्टर लेनिश शेक्टर का तो देरान नमबर ऑफ फाक्टर रिस्पॉंसीबल फोर रापि पहले और सर्विस या स्टर्सरी सेक्टर बहुत सारी फाक्टर है जिसमें माइल्डी फॉप्स प्राक्टर जो दिवियाई फ्राक्टर उसको डिस्कुस करेंगे पाहला है कि कि एडवेंट आप मतलब कमींग आप या आजमन आप तीक है आजमन आप मॉडन टेक्नोलोजिय क्या कात्या है को रहा और नॉलेज इककोनोमिक्स या आपका सब्सक्राइब करते हैं मॉडन इकोनोमिक्स के घंड करने का वहें क्या इन्फरमेशन टेखनोजी जिसको आइटी कहेंगे और नौजेज एकॉनोडिक्स इन्फरमेशन टेखनोजी का जिसको इन्टरनेट को गिया कम्मुनिकेशन तर्म्मुनिकेशन उससे हमारे कंट्री में आस्पेड हुआ तुडे इस दा यह जो गलोबलाइजेशन तुरे एक्रास बने हमारा पूरा आज थो एक छोटा सा बेज वर मिया तुटुब गलोबलाइजेशन जिसके कारण सर्फ यह जो डू फास्ट डिवलक्मेंट को पाइटी इंफरमेशन टेखनोलोजी और इकोनोमिक्स तो इससे क्य जाने इंटरनेट सब लग गया है जिसके कारण में इसकी प्रोड़क्टिव्यूटी काफि बढ़ जई है पहले जो बाइंट में जो हुसाब किताब होता था से 20 साल दस्व पहले वो रेजिस्टर में होता था सब कॉंप्यूटर के दौरा होता किसे काफी फास्ट काफी कम सब्सक्राइब करने की काफिशय के अदरिक है आज सर्विस प्रोड़टिव फिकी एक्टीज चाहने का मतलब है कि मतलब है इंटरनेट करो इंफर्मेशन यूज़ेशन चिज होते हैं आज भी हम साधी का पार्टिंग गराएं जब हमको जबहुत होता है तो हम नेट से या किसी नेट से हम भूब कर सकते हैं मतलब करने वालों को बला सकते हैं यह चोटे-चोटे जो अस्पर का जो कान होता है वहां भी सर्विस कर दिया खाफी फास्ट सर्विस मिलने लगा है तो यह पहला कारण था का इंफोर्मेशन टेक्नोलोटी और नौलेज एकवरमिक्स जो वन अफ दा मोस्ट रिस्पोंसिवल फैक्टर फोर प्रॉब ऑप सर्विस सेक्टर तो जैसे आप बैंकिंगा सकते हो इंसुरेंस फाइन्स टेली कम्निकेशन ठीक है ट्रांस्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्ड्च्चर बश्याब एंफ्रास्ट्चर घेल्फ एज्ट कशिक करई है ट्रास्ट्यक्ट्चर वस्टा होता कि किन्थ और दूसरा ऑंप सोशल इंवटो 250 देश सकते हैं तो वहां पर शर्ताद एकनोमिक से इंफरास्ट्रक्टर्चर एक टेली काम्निकेशन इसब और आपका रोड ट्रांस्पोर्ट यह सब इसका डेवलप्मेंट होता है तो यह तो यह क्या करता है कि यह रास्ता खूल देता है तोसल इंफरास्टर्चर्चर यह को सब्सक्राइब करना परें यह इक सेक्टर का इंफ्रास्टर्चर के डवलोप होने से एकणोमिक्स की अधर स्ट्रक्टर के नीड को पूरा करता तो तो हमारे देसीं विभी काफी इकॉनोमिक्स इंफरा स्ट्डॉक्ट का डेवल्पनेंट हुआ जिसके एज citizen structure का भी काफी अग्सेंसर विस्तार हुआ जहर्ट को आज हमारा गवर्मेंट क्या है वेलफियर गवर्मेंट है पहले था सरकार का काम यूग लड़ो और राजिता रेवेनु मतलब कलेक्ट करो लेकिन आज वो यूग लड़ में और अभी दिद्धाबर एंड कलेक्टिंग रेवेनु से ब सब्सक्राइब गवर्मेंट को वो लुभानी के लिए अट्रैक्ट करने के लिए अपने अजेंडा में ज्यादा ज्यादा वेलफियर अजेंडा रखता है ताकि उसको लोग वोट दें ताकि वह सकता कि आके आ सके और ताकि लोगों के एस्पारेशन को पूरा कर सकते हैं और इसके तरीक ते तुडे गवर्मेंट या मॉडेन गवर्मेंट है सिग्निफिकेंट रॉल बहुत बड़ा रिमार्केबर रॉल है कहां पर प्रोड़क्शन में और प्लानिंग में जैसे कि हमारे हां प्लानिंग कमिशन था उने सो पचास में इसको भी डिजॉल्व कर द इसका पूल पूर में यह एक के सब्सक्राइब कर दो थॉलिंट से यह स्कृत में आए था था फिटीन के सिक्स्टीन है जिए फिटीन हो राइटिंग लेट में लेकर देंग हलो तो जब भी क्या है कि आपके तीन साल का दस साल का लॉंग टर्म प्लान करता था वह फाइव यह प्लान करता था तुएल फाइव प्लान कंप्लिटेट हुआ उसके बाद डिजॉल्व कर दिया जहां नया गौर्मेंट ने नीती आयो किया इसका फूल कॉन होता है नैस्टन इंडिया इसका नाम दिया वही प्लाणिंग कमिशन है याली लॉंटर प्रांग कर रहा है इसे तीन साल से साथ साल की बड़ा और लॉंटर वालों को फाइप यह का करता था तो आज का गौर्मेंट का मैंने मैं सिग्निफिकेंट एंड रिमार्ट है क्यावता है बहुत सभशनर करता है ऍसके और AK appreciative एकनों मीस को बढ़नेंके लिए खुद इंवराश्टक्टर की खुद को निर्मान करता है सप्लाइब करता है इसके फांच रोड बने जाएं तो ज्यादा नहां इंवेस्टमेंट होगी और इंवेस्टमेंट हो गया तो क्या इंकम बढ़ें कि अरिकम बने से अर्गनाइजेशन जैसे इनाइट लेसा मगरा जो बहुत सारे इनीसियाट किया है प्रोग्राण एगार्डिंट लेटियूंट हैं तया हुआ उस्थ है इसे सर्व सिश्चा भ्यान सर्व सिच्षा व्यान जिसमें हमारे बच्चों को बच्छों को खाना मिलता है तो इसका इसा इनाटेट नेसं से भी आता है इसा वाद में पूरत के दर सब्दार होता है तो बहुत आरे किया जा रहा है और तो डिश्टा एज अगलोबलाइजेशन आज का जी भी है गलोबलाइजेशन का मतलब हैं आपकंड्री आज किसी भी क अब जान सकते हैं तो यह चीज है कि कैसे संभ़ों हुआ हुआ है इस पॉसिवल्ट इन्टरी कम्टिकेशन इंटरनेट से वा प्वा फॉस्ट ग्लोबलाइजेशन है ठीक है और और कैसे लोग जुड़ा हुआ इंटरनाशनल ट्रेट से जुड़ा हुआ है तो इसम जुड के लिए हमारे हैं कि अमरिका वंदन इवेन आपका ऊस्ट्रेडिया वेरा जाते हैं आज इतना फैसलिटी बढ़ गई है मिन्स और ट्रांस्पोर्टेशन की मैं जली कहीं विजिट कर सकता हूं किसी भी कंट्री को और इससे ऑप्रेशन और डॉमेंस्ट्रेशन डिमोंस्ट इसका अप्रेशन इफेक्ट होता है इसका होने से हम नकल करने लगते जैसे कोई बच्चा करने तो वहां पर वो चीज जो वहां के लाइप ऑस्टाइल से वह इंप्रेश हुआ वही लाइप ऑस्टाइल वह डोमेस्टिक कंट्री में डिमांड करता है इसमलर और जिसके इंटरनेशनल हो गया है द्यूंट इंटरेशन नौलेज ए इंटरनेट के एकस्टेंस अप्टेली इंटरनेट के ऊंडेशन और तोरिजन इंडंवे उनटरनेशनल मतलब बन दश्षाइं ज्यदा इंटरनेशनल को नहीं द्यूंट है हमारे देस में बहुत लोग आते हैं दूसरे देश को पैसे जानते हैं चुक्तुए ट्रूपीजन और इंटर्णेट के साइटा तो लोग जानगे इस ज़ड़ा को जाए नेथा हमें ये ब्यूटी नैच्टरल दूटी मिलेगा जिसका जो लाइकिन्ग है डिस्लाइकिंग उसके अधार पर जाते हैं तो जैसे ही इन्टेस्टी तो इससे एकनोमिक्स के अजलविस सेक्टर का भी मैं AG अब सिस्टेस्ते65 यह से फॉल्ट Sempre कि यहां वहां वर वो सामिल हो जागा जिस तरह की बिजनस हो तो टूरिजम इंडस्ट्री वाके में आज हमारा अभी पोटेंशियल बहुत जाजा है इसका डवलप्मेंट कोने के लिए और इगनु से भी कोर्स बोगों कराए जाता तूरिजम में अगर वहां पर आप कोई ब आप इंक्रीजिंग अर्बनाइजेशन मतलब अर्बनाइजेशन मतलब सहरी करन भाव का लोगों को सहरों में आके बसना में बी मेजर फाक्टर रिस्पोंसिबल फोर एपिट ग्रॉफ ऑफ इंफ्रास्टर्ट्ट्रॉफ एच्छो उमीरेफिट ग्रॉफ उप सार्विस तो एसे एक लागजने आशोशेट भी इस एक जिर राइचिन डिमांड ऑफ इंफ्रस्ट्रॉट्य इसमें बहुत सारी चीज़ें आएंगीु कि इसके डिस्टिब्यूटीव सर्विसेज तिक है अब वो एक डिवाइड होता है रूलर और अर्वन डिवाइड इसे टेली कम्मुनिकेशन है तो भाइड सहरों में ज्यादा और टावर लगा हो गाव में भी होते हैं वहां भी डिमांड बढ़ गया है कि ग्राविन छेपर तो अब जाकर हम इसका मतलब टावर लगाएं बुए प्रवार आज तो नियांटेस है मारा टैली कम्मुनिकेशन प्रावेट हो चिबाता ठीक है तो आज प्रावेट से काम करता है जहां डिमांड है वहां भाइज सप्लाइज करो और फ्रॉफिट कमाउड तो जिसके जो लोग गौ में जो रहते हैं वो मॉंबाइल इंटरनेट इसमसे मतलब नहीं ता जब वो सहर में माइगरेट हुए है कि लोगों को देखा आज रिक्सा चाल लगते हैं सब मोबाइल फोन स्वांट फोन प्रखते लगें तो यह हमारे कंजब्शन बंडल में सामील हो गया गया है की नहीं है सामील Sabbath नबर सब्सक्रिज सब्सक्राइब यह देखा था सब्सक्राइब अब यहां पर क्या है कि हमारे हाँ लेवर लौ है बहुत ही अस्ट्रेख यह पर्मानेंट कोई इंपलाइं नहीं रखता है मैनुफैक्टरिंग सेक्टर इंडस्टी में सब्सक्राइब यहां क्या करता है यह सब को आप सोर्स कर लिया जाता है कि भाई आप मेरा इतना काम कर दो बंदले में इतना पैसा ले दो आप तुमारा पर्मानेंट इंपलाई नहीं है ठीक है आप कितना लोग ठीका बाइया पचास जार है पचास जार में पूरे दिली का बोर ठीका ही आपकुछ भी अनौट हो जबता है ले रही हो कर दिया दस पर लोग मिलके कर दिया उसको पर्मानेंट इंपलाइए नहीं है नाहीं उसको पर फ्राविदेंट फॉंड नहीं होगा वो और सौर्सिंग कर लिए अब ऑस्वार्ट से क्या होता है के जो जो इससे तो ब्रोफ हुआ एक्टूवर में सर्विस जो ग्रॉफ हुआ उनु कं सब्सक्राइब करता है और इसके अत्रीक आइसा ही इसलिए करता है एक तरह तरह तो वह सेविंग करता है आप पास्ट और दूसरी तरह आप लेवर लोग है सब्सक्राइब करते हैं प्राइबेट को या पॉप्लिक सेक्टर निकाल नहीं सकते हैं कुछ बहुत सारे रूल है प्रोसीजर और प्रेक्रिया से घुजरना अशान लिए नमबर एट पॉइंट हमारा इंटरनेशनल जो मतलब इंटरनेशनल जो इन्वर्मेंट रहा है सर्व यसे जिससे कारण हमारे हाँ इंटर्टैनमेंट इंडर्स्ट्रीज मतलब इंडिया फेला स्थान रखता है वल्ड में एक्सपोर्ट करने में और चेना हार्डवेर में पहला स्थान है और लोग यहां से विदेशों में जाके भी काम कर रहे हैं तो हमारा कुछ ऐसा इंटर्डेशनल इंवर्मेंट जो फैबर एवन है जिसके कारण यहां से एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो कहीं नेटर्नेशनल हमारा मार्केट के अच्छा रहा था यहां दूसरा बात से समझे होगे हमारा किनके भी कोई खराब नहीं है ठीक है लेकिन आज भी पकिस्तान से मारा बाइस नहीं होगा तो उसी परकार जो हमारा जो सब्सक्राइब कर सकते हैं तो उस हिसाब से हमारा जो सर्विस सेक्टर के लिए आपको होगे तो इंटरनेशनल उस पिरियेड में जो कब सब्सक्राइब से हुआ जब हमारा ग्लोबल लाइजेशन लीवलर राइजेशन उस समय से आज सकता इंवर्मेंट हमारा अच्छा संपन बढ़िया है ऐसा बात में कि चैना से हमारा संपन आए दिनों में खराब होते रहता है गोई लग बात है लेकिन आज हम लोग बहुत सारे चीज़ का एंपोर्ट करते हैं वह में दिया जानते हैं कि क्यूंक से पुझक्षक चुसनाग हम एक्सपोर्ट करते हैं तो यह ठाएट इब्श WiFi से और इसके अतरीक भी आप जतना मेजर सेटी है पूरा एमरी की पैटर्न पर डेमॉस्ट्रेशन इंफेक्ट कारण फ्रीलांस सर्विस है आप लोग भी आप पुराना जमाना नहीं टैडिसनल सर्विस करना चाहते हैं कि लोग कि सुबह जाइए दस वजे-पांच वजे तक हमाना आप कहीए तूर में रहे आपका काम से काम मतलब रहे हैं घर बैटेम कर देते हैं आप मही ने कंपनी को काम से मतलब है आप उसका कशाम कर दीजे आपको उसके यहां भी कुछ स्टेट ऐसा जरूर है या कुछ मेजर सिटी विर्कुल जो कल्चर अमरीका का है वह यहां भी सेट अप हो चुका कम से कम रोजगार की शिक्तर में अभी तो मुनबई को हो डली को हो और बहुत सारे पॉल को ताक हो बहुत मेजर सिटी बन गया है बंगलोर बं इंटर्नेशनल कलेक्टिविटी एंटर्फ्टेशनल के कारण से विर्का यहां बहुत सारे लोग से विर्काल्ट आयाल को सीखते हैं आं अईसा बात नहीं हम ही लोग कर रहे हैं बिर लोगो पसंदों कर रहा है जो आच्छी छीज और उनलों का भी अच्छी की चीज है वही हम लोग को भी पसंद करना चाहिए तो यह सब था शाटर आप लोगो समस्थ है आया तुम